हेलो एवरीवन, आज क्लास में एक्सरसाइज 13.2 question number fourth को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हमारा गिवन क्वेश्चन है, the diameter of a roller is 84 centimetre and its length is 120 centimetre. It takes 500 complete revolutions to move once over to level a playground. Find the area of the playground in metre square. देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपके पास एक रोलर है और एक प्लेग्राउंड है। रोल, रोलर की लेंथ और उसका डायमीटर आपको गिवन है। इसमें ये कहा गया कि अगर उस रोलर को पूरे प्लेग्राउंड में 500 टाइम्स रोल किया जाए, मतलब उसको, अ, 500 चक्कर उससे लगवाया जाए उस रोलर से, तब जाके वो पूरा प्लेग्राउंड कवर हो जाएगा। तो आपको ये बताना प्लेग्राउंड की एरिया कितना है। चलिए देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन को आप लोग ऐसे भी समझ सकते हैं। अगर मैं इसकी बात करूँ इस पेन की, तो ये आपके पास ऐसे समझ लीजिए एक रोलर है, ये आपका पूरा का पूरा एक प्लेग्राउंड हो गया। अब इसको मैंने एक बार ऐसे रोल कर दिया तो इससे क्या होगा, इसका एक एरिया, मतलब कि इस पूरे रोलर का एक एरिया जो इसका पूरा है वो कवर हो गया। अच्छा, इसे दो बार ऐसे कर दिया मैंने रोल, तो ये हो गया 2 टाइम्स हो गया इसके एरिया का, रोलर के एरिया का। ऐसे ही करके इसने पूरा कवर कर लिया यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा। इसका मतलब ये है कि इसने 500 टाइम्स अपने एरिया का कवर किया है, रोलर के एरिया का। तो सिंपली हम लोग प्लेग्राउंड का एरिया ऐसे ही निकाल सकते हैं। इस रोलर का एरिया निकालेंगे, उसका 500 से मल्टीप्लाई कर देंगे। चलिए देखिए तो लेंथ ऑफ द रोलर, एक मिनट क्वेश्चन में चेक करते हैं। हमारी लेंथ है 120 सेंटीमीटर और बात करें डायमीटर की, डायमीटर ऑफ द रोलर, यहाँ पे हमारा जो डायमीटर है रोलर का वो है 84 सेंटीमीटर। यहाँ से इसकी रेडियस फाइंड करते हैं, simply 84 divide by 2 which is equal to 42 centimetre. Okay, और इसके बाद हम लोग आते हैं अपने curved surface area of roller. देखिए curved surface area of roller हम लोग क्यों निकाल रहे हैं, हम लोग टोटल सरफेस एरिया क्यों नहीं निकाल रहे हैं, ये मन में क्वेश्चन आना चाहिए। देखिए कर्व्ड सरफेस एरिया जो होता है किसी भी सिलेंडर, किसी भी पाइप का, वो एक्चुअल में होता है उसके साइड का, सिर्फ इधर इधर का हिस्से का, ये जो सर्कुलर हिस्सा है यहाँ का पूरे का, ओके, इधर इस वाले एंड का और इस वाले एंड का नहीं होता है कर्व्ड सरफेस एरिया। लेकिन जब टोटल सरफेस एरिया की बात करते हैं तो उसके अंदर ये वाला एरिया इंक्लूड होता है, साथ ही में इधर का दोनों एंड्स का एरिया इंक्लूड होता है। लेकिन हम लोग यहाँ पे कर्व्ड सरफेस एरिया इसलिए फाइंड कर रहे हैं, जब भी आप प्ले ग्राउंड में किसी रोलर को ऐसे रोल करेंगे तो उसमें एक्चुअल में किसका एरिया, अ, यूज़ हो रहा है, सिर्फ ये साइड का, ये तो टच ही नहीं हो रहा है ये दोनों एंड, इसलिए हम लोग इन दोनों एंड से कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे कर्व्ड सरफेस एरिया निकालेंगे which is equal to two pi R H. Values put करते हैं two into twenty two upon seven into R की वैल्यू फोर्टी टू इंटू हाइट की वैल्यू वन ट्वेंटी।
सिंपली इसको सॉल्व करते हैं, 42 को 7 से 6 टाइम्स कट कर सकते हैं और यहाँ पे हमारे पर सुपर बचेगा 44 into seven twenty which is equal to 31,680 centimetre square. Area आया है इसलिए सेंटीमीटर स्क्वायर पे बात की गई है। अब इसके बाद हम लोग कह सकते हैं area of roller covered in one revolution is equals to three, sorry, thirty one thousand six hundred eighty centimetre square. देखिए इसको ऐसे समझिए, जब हम लोग रोलर को एक बार इस तरह से रोल करा, मतलब कि ये तो ज़्यादा ही हो गया, मतलब प्लेग्राउंड में बस एक बार ऐसे रोल करा हम लोगों ने, तो उससे क्या हुआ, इसका जो पूरा बाहर का एरिया था, कर्व सरफेस एरिया, वो इतना हमारे पास आया। अब इसको मैं डबल टाइम्स दो बार कर देता हूँ रोल, तो एरिया का डबल हो जाएगा, किसका, रोलर का। एक और बार रोल कर दिया 3 टाइम्स, एक और बार करूँगा तो इस तरह से बढ़ता चला जाएगा। सो हम लोग देखेंगे area of roller covered in 500 revolutions. देखिए हाँ, प्लेग्राउंड की इतनी कैपेसिटी है कि उस रोलर को वो 500 टाइम्स तक रोल कर देगा, उसमें इतना कैपेसिटी है। तो यहाँ पे हम लोग सिंपली इसका मल्टीप्लाई कर देंगे 500 से, which is equal to 15 lakh, आ, ये ब-, आ, ये आएगा आपका, आ, one crore fifty eight lakh forty thousand centimetre square. Area की बात की गई है यहाँ पे। अब ये आपका आ गया एरिया ऑफ प्लेग्राउंड, ये है एक्चुअल में आपका प्लेग्राउंड का area. Hence area of playground. लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर में यूनिट है। अब आप खुद ही सोचिए, कोई भी प्लेग्राउंड में हम लोग क्या सेंटीमीटर स्क्वायर में उसका एरिया निकालेंगे, मीटर में ही निकालेंगे। प्लेग्राउंड तो एक काफ़ी अच्छी बड़ी जगह होती है, तो इसको मीटर स्क्वायर में चेंज करते हैं। मीटर स्क्वायर में चेंज करने के लिए पहले इसको ऐसे समझिए, हम लोग सेंटीमीटर, सेंटीमीटर से मीटर जाते हैं तो 100 का डिवाइड देते हैं, लेकिन हम लोग अब क्या कर रहे हैं, सेंटीमीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर में जा रहे हैं, तो हमें डबल 100 चाहिए होगा। Okay, metre square. So simply solve करेंगे, यहाँ पे अगर देखा जाए तो सारे ज़ीरोस कट हो जाएंगे और कुछ नहीं होगा। 1584 मीटर स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका प्लेग्राउंड का एरिया। इस तरह से फाइंड करेंगे। क्वेश्चन थोड़ा कॉन्सेप्चुअल था, ध्यान रखिएगा रोलर का एरिया कौन सा लेना है। बच्चे गलती करते हैं, टोटल सरफेस एरिया ले लेते हैं, लेकिन टोटल सरफेस एरिया में ये दोनों एंड आ जाते हैं जिसकी ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि रोलर तो सिर्फ अपने इधर साइड के बेसिस पे हो रहा है। ओके, I hope आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। Please share this lecture to classmates and make sure to subscribe this channel. Thanks for watching. Jai Hind.